नमस्कार, News World India पर आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Kavendra Chauhan. बुलेटिन की शुरुआत करेंगे अहमदाबाद की खबर के साथ। News World India ने प्रधानमंत्री आवास योजना और मुख्यमंत्री आवास योजना में हो रहे भ्रष्टाचार का पर्दाफाश किया है। News World India की मुहिम के बाद प्रधानमंत्री आवास योजना और मुख्यमंत्री आवास योजना के मकान मालिकों के ऊपर कानूनी कार्रवाई के साथ अहमदाबाद में प्रधानमंत्री आवास योजना और मुख्यमंत्री आवास योजना के चेयरमैन अश्विन पैठानी एक्शन मोड में आए हैं। इसी कड़ी में हमारे सहयोगी प्रणव सिंह राजपूत ने चेयरमैन अश्विनी पैठानी से खास बातचीत की। इस दौरान क्या कुछ कहा उन्होंने, आप भी सुनिए।
जी हाँ, मैं प्रणव सिंह राजपूत और आप देख रहे हैं News World India. और अभी मेरे फिलहाल जो मेरे साथ है जो चेयरमैन साहब है, जो अश्विन पेठानी, जो मुख्यमंत्री आवास योजना, जो प्रधानमंत्री आवास योजना के जो चेयरमैन है और अहमदाबाद जो एएमसी ऑफिस है उनकी कार्यालय में आया हुआ हूँ और मैं बैठा हूँ उनके साथ मैं जो बातचीत करना चाह रहा हूँ। मैं पूछना चाहता हूँ चेयरमैन साहब के जिस प्रकार से जो मुख्यमंत्री आवास योजना और जो प्रधानमंत्री आवास योजना में जो जिस प्रकार से भ्रष्टाचार सामने आ रहा है, आप चेयरमैन हो, उन पूरा डिपार्टमेंट का हैंडलिंग आपके अंडर में है, दो दो बार नोटिस लगाया गया, फिर भी वो जगह में जो रेंटल जो लोग है वो खाली करके नहीं जा रहे और लोग आ रहे हैं, काफी संख्या में बढ़ रहे हैं। क्या एएमसी का डर वो लोग को सता नहीं रहा है कि या फिर एएमसी का डर उन लोगों में है नहीं?
अभी जब हमने उन लोगों को नोटिस दिया था, मकान जिसके मकान थे और उन्होंने मकान रेंट पे दे दिए थे, ऐसे 471 लोगों को हमने नोटिस भिजवाई थी। इसके बाद ये 2 महीने हमने कोरोना के कारण इन लोगों को छोड़ दिया था कि अभी एक माहौल में हमको काम नहीं करना है, उनको खाली करवाना है, ऐसा कोई काम नहीं करना है। आज हमने कमेटी से पहले ही तय कर लिया है कि जिन लोगों को हमने नोटिस भिजवाई है, भेजी है और उन लोगों ने हमको कुछ जवाब नहीं दिया है, वो सबको अब नोटिस है 2 दिन में मकान खाली करने की नोटिस भेज दी जाएगी। और इसके सिवा जो लोग ये मकान भाड़े पे रेंट पे देने का काम कर रहे हैं, उनके ऊपर भी हमारा तंत्र अब कार्रवाई करने की शुरुआत करने वाला है शॉर्ट टाइम में। दूसरा भी ऐसा है कि हमने ऐसा तय किया है कि जो जोन है अहमदाबाद के जितने भी जोन है, उस सब जोन में एक ऐसी टीम तैयार करनी पड़ेगी कि जिसकी जितनी भी बिल्डिंगों में रेंट पे लोग रह रहे हैं, जो मकान मालिक थे और उन्होंने रेंट पे मकान दे दिए, सबका ऊपर कार्यवाही करके नोटिसें दे दी जाएगी। और ये 471 लोगों को ये वीक के अंदर मकान खाली करने का नोटिस दे दिया जाएगा।
सर, ये आप अभी बात कर रहे हो कि जिस प्रकार से ये कार्यवाही स्टार्ट करने जा रहे हो, आप एक्शन ले रहे हो, एक्शन लगातार 4 कोरोना के पहले 2 साल के पहले भी यहाँ पे यानी 4-5 साल पहले भी नोटिस एएमसी में लगाई गई थी, लेकिन 7 साल का जो कमिटमेंट है कि भाई 7 साल तक आप किसी को रेंट पे नहीं दे सकते, नहीं किसी को बेच सकते, लेकिन फिलहाल एएमसी का कोई भी डर वो मकान मालिकों में नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि न्यूज में भी काफी सारा चला है, काफी सारी न्यूज़पेपर में ये हाईलाइट हुआ है, काफी सारी न्यूज चैनलों ने डिबेट की है, लेकिन फिर भी वो लोग के अंदर डर जैसी कोई महसूस नहीं है। और दूसरी बात कि जब एएमसी के पास जब मीडिया आती है, एएमसी से आपके जैसे लोगों से मिलती है और आपके जैसे पद अधिकारियों से बातचीत होती है, तो पद अधिकारी ऐसे ही बताते हैं कि भाई हम लोग एक्शन ले रहे, ले रहे, ले रहे, अभी तक एक्शन क्यों नहीं लिया जा रहा है, वो हमें थोड़ा कुछ बताएंगे।
2 साल की तो मेरे को पता नहीं है, ये 4 संभाले मेरे को 7-1 महीना हुआ है। और 4-7 महीने में हमने 471 लोगों को क्वालिफाई किया था कि उन लोगों ने रेंट पे मकान दिए हैं। उसके बाद ये 2 महीने हमने कार्यवाही कोरोना के कारण से बंद कर दी थी। अब हमने ये कार्यवाही चालू करने का आज फैसला किया है। हर जोन के अंदर टीम तैयार करने की तैयारी हो गई है। हर जोन के अंदर हर आवास योजना में, प्रधानमंत्री आवास योजना हो या मुख्यमंत्री आवास योजना हो, जहां भी जो भी लोग भाड़े पे रह रहे हैं, मेरी सब लोगों को निवेदन है, जिसने भी ऐसे मकान भाड़े पे ले लिए वो खुद मकान खाली कर दे, उसके लिए बेहतर रहेगा। वरना सरकारी कार्यवाही के अंदर हम किसी को बख्शने वाले नहीं हैं। और मकान खाली करना है वो एक बात तय है। जैसे कि हमने बोला था कि पहले हमने नोटिस भिजवाई और उन लोगों को ऐसा लग रहा है कि ये नोटिस तो नोटिस होती है और कुछ होने वाला नहीं है।
जी हाँ, जिस प्रकार से वो बोल रहे थे कि दीपावली आ रही है, दीपावली का खर्चा निकालने के लिए एमसी आई है, अभी जब खर्चा निकल जाएगा, दीपावली चली जाएगी, बाद में नोटिस वोटिस का कोई मीनिंग नहीं रहेगा।
वो सब जैसे कि ये रेंट पे देने का जो काम कर रहे हैं दलाल लोग, उसको ये मैं स्पष्ट बात से कह देना चाहता हूँ, ये दीपावली का खर्च निकालने वाली बात नहीं है।
हाँ
मुख्यमंत्री श्री प्रधानमंत्री श्री के दिए हुए फंड में से मकान बना रहे हैं हम लोग, और ये गरीबों के लिए मकान बना रहे हैं।
जी हाँ
किसी को मकान दे के उनको रेंट पे पैसा लेने के लिए मकान नहीं दे रहे हम लोग। और अब जब ये लोगों को इसने ऐसा सोच रखा है कि ये सब खर्चा निकालने की बात है, ऐसा कोई बात है नहीं। मकान तो खाली करना पड़ेगा, जो भी रेंट पे रह रहे हैं उनको भी खाली करना पड़ेगा। मैं रेंट पे रहने वाले हर भाड़ुआ को बोल देता हूं अभी कि आप लोग मकान खाली कर दो, वरना सरकारी कार्यवाही में आप लोग बीच में आपको कुछ लेना देना नहीं है। जिसने रेंट पे मकान दिया है, जो मकान मालिक के, उनके ऊपर तो कार्यवाही होनी है। आप लोग बीच में क्यों पीस रहे हो? आप अपना मकान खाली करो और दूसरी जगह पे भाड़वा बन के चले जाओ। हम लोग ये कार्यवाही करने वाले हैं, ये बात तय है।
ओके सर, जिस प्रकार से आपने जो बात बताई कि हम लोग एक्शन मोड पे है, एक्शन मोड किस प्रकार के एक्शन मोड पे आप अभी आगे जा रहे हो?
अभी तो 471 लोगों में से क्वालिफाइड ऐसा हो रहा है कि जिसके भी इतने 471 लोग हैं उनको मकान खाली करने का रेंट पे वाले को खाली करके सरकार उसको मकान हम लोग वापस हमको दे दो मकान। आप लोगों को हमने मकान क्यों दिया था? आप लोग गरीब थे, आपके पास आवास नहीं था, इसीलिए सरकार ने आपको आवास दिया था आपके लिए। और आपको रेंट लेके ये करना है तो सरकार कर सकती थी ये सब।
जी हाँ।
हम लोग ये कार्यवाही करने वाले हैं, ये बात तय है।
ओके सर, जिस प्रकार से आपने जो बात बताई कि हम लोग एक्शन मोड पे है, एक्शन मोड किस प्रकार के एक्शन मोड पे आप अभी आगे जा रहे हो?
अभी तो 471 लोगों में से क्वालिफाइड ऐसा हो रहा है कि जिसके भी इतने 471 लोग हैं उनको मकान खाली करने का, रेंट पे वाले को खाली करके सरकार उसको मकान हम लोग वापस हमको दे दो मकान। आप लोगों को हमने मकान क्यों दिया था? आप लोग गरीब थे, आपके पास आवास नहीं था, इसीलिए सरकार ने आपको आवास दिया था आपके लिए। और आपको रेंट लेके ये करना है तो सरकार कर सकती थी ये सब।
जी हाँ।
तो आपको ऐसा कोई अधिकार नहीं है कि सरकार का मकान आप रेंट पे रखो और आप रेंट खाओ। आपको ये मकान खाली करना पड़ेगा और हम ये कार्यवाही में कटिबद्ध है। इसका आपको 10-12 दिन में सब दिखाई देगा।
जिस प्रकार से वही आवास योजनाओं में काफी लोगों ने फ्लैट अनलीगली बेच दिया है, वो लोग पे एक्शन क्या होगा?
7 साल इसमें ऐसा वक्त तय होता है कि 7 साल बाद कोई बेच देता है तो हम उस पर कुछ नहीं कर सकते,
लेकिन सर 7 साल नहीं हुआ हो तो?
तो हम उसके ऊपर भी कार्यवाही करेंगे। कोई बेच नहीं सकता है, वो मकान भी वापस लेना ही पड़ेगा। 7 साल हो गए और मकान बेच दिया तो बात उनकी अलग है, मगर 7 साल तय हुआ नहीं है और मकान बेच दिया है तो उनके ऊपर भी कार्यवाही कर दी जाएगी।
ओके। और जिस प्रकार से फौजदारी का आपने बताया था, जैसे कि हम लोग जो एक्शन मोड पे जा रहे हैं उनमें फौजदारी भी होगा, जैसे पुलिस एफआईआर है, अरेस्ट किया जाएगा, मकान मालिक है अनलीगली कर रहे हैं तो उनको अरेस्ट भी किया जाएगा, तो उनके ऊपर कुछ विचारणा की है क्या?
इसमें लीगली हमने लीगल हमारा लीगल डिपार्टमेंट है, उनसे बातचीत हुई। तो उससे पहले ऐसा होता है कि हमने लोगों ने पहले नोटिस भिजवाई थी मकान रेंट पे दिया है कि नहीं दिया है।
ओके।
वो बात तय हो गई कि रेंट पे दिया है।
रेंट पे दिया।
अब दूसरी कार्यवाही ऐसी होती है, उनको नोटिस दी जाएगी मकान खाली कर दो।
जी हाँ।
मकान खाली करने की हम नोटिस देंगे और उसके बाद भी कार्यवाही नहीं होगी तो फौजदारी केस लागू कर दिया जाएगा। और उसके अंदर वक्त कम से कम, आज हमने ये तंत्र और हमारी टीम तैयार करने का बोला है तो 4-5 दिन में टीम तैयार हो जाएगी।
जी हाँ।
और उसके बाद मकान जिसके भी ये 471 लोगों की पहले कार्यवाही होगी और उनको खाली करना पड़ेगा। नहीं करेंगे तो उसके ऊपर लीगली फौजदारी केस हो जाएगा।
जी हाँ, तो ये थे अश्विन पेथानी जो चेयरमैन है मुख्यमंत्री आवास योजना और प्रधानमंत्री आवास योजना के चेयरमैन थे, और काफी सराहनीय उन्होंने बात बताई है और काफी उन्होंने बोला है कि जिस प्रकार से जो लोग मकान मालिक है वो एक्शन मोड पे, हम लोग एक्शन मोड पे आ गए हैं, वो लोग चेत जाइए, और जो भाड़ुआत है, जो रेंटल है, वो मकान खाली करके दूसरी जगह से जा सकते हैं, वो बीच में ना आए। और जो मकान मालिक है उनको सीधी सीधी चेतावनी देते हुए उन्होंने बताया है कि जो एक्शन मोड पे हम लोग आएंगे तो आप लोग बचेंगे नहीं। मैं Pranav Singh Rajput, news world India, Gujarat.
खबर ऋषिकेश से है, जहां कांग्रेस से बागी होकर निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में नामांकन करने वाले कांग्रेस के वरिष्ठ नेता शूरवीर सिंह सजवान ने आखिरकार अपना नामांकन वापस ले ही लिया। इस दौरान शूरवीर सिंह सजवान ने कांग्रेस के अधिकृत प्रत्याशी जयेंद्र रमोला को अपना समर्थन दिया है। वहीं मौके पर सजवान को मनाने में कामयाब हुए जयेंद्र रमोला को बधाई देने वालों का सिलसिला लग गया।
हम पहले भी एक थे। आपने जब हम दावेदार थे, मेरे वरिष्ठ जन मेरे साथ सारे 9 दावेदार थे, 9 के 9, 8 के 8 मुझसे उम्र में बड़े भी थे, अनुभव में भी बड़े थे और सबसे छोटा मैं था। और सबने छोटों ने बड़ों ने स्नेह करके अपने छोटे को आगे बढ़ाने का काम का ये कांग्रेस में ही देखने को मिल सकता है। और सबसे वरिष्ठ जन जो हमारे आदरणीय सूरवीर सिंह सजवान जी रहे, जो शुरू से ही 2002 से लगातार और उससे पहले भी इस प्रदेश को दिशा और दशा देने का काम करते आए हैं, पूरे uttar pradesh के काल से ही दिशा और दिशा देने का काम करते हुए आए हैं, तो वो उनका आशीर्वाद हमारे साथ था। और हम पहले भी एक थे। कार्यकर्ताओं की भावनाओं के लिए अनुरूप कभी कभी नेताओं को उनके साथ चलना पड़ता है, खड़ा होना पड़ता है।
हमारे पुरखों ने देश को आज़ादी दिलाई और आज देश की आज़ादी खंडित करने वालों के खिलाफ कांग्रेस वचनबद्ध है। जनता का विश्वास कांग्रेस के प्रति है और कांग्रेस चाहती है कि देश को फिर से उसी तरह भाईचारे को बरकरार रखा जाए। आज भाईचारा खत्म हो रहा है धीरे धीरे। और जहाँ तक ऋषिकेश का प्रश्न है, ऋषिकेश का बच्चा बच्चा चाहता है कि 15 साल से जो जंक लग गया यहाँ के विकास पर, वो जंक दूर किया जाए।
विधानसभा चुनाव में जहां हर एक प्रत्याशी लोक लुभावने वादे कर अपना गणित बैठाने में व्यस्त है, तो वहीं मीडिया से बात करते हुए आम आदमी पार्टी से जसपुर प्रत्याशी डॉक्टर यूनुस चौधरी ने बीजेपी और कांग्रेस को कटघरे में खड़ा करते हुए कहा कि दोनों ही दलों के नेताओं ने जनता का वोट हासिल कर बेवकूफ बनाने का काम किया है, लेकिन आपके मुखिया अरविंद केजरीवाल जो कहते हैं वो करते हैं।
62 विधानसभा जसपुर की जनता ने इस बार आम आदमी पार्टी को भारी बहुमत से जिताने का मन बनाया है और भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस पार्टी के कामों से लोग बहुत नाराज़ हैं। इन दोनों सरकारों ने, इन दोनों यहाँ के लोगों ने यहाँ के लोगों को कोई सुविधाएं नहीं दी। आम आदमी पार्टी से लोगों को उम्मीदें हैं कि आम आदमी पार्टी न्याय करेगी, आम आदमी पार्टी विकास करेगी। यहाँ पर हमारा बड़े दुर्भाग्य की बात है कि जसपुर में आज तक अपना रोडवेज का बस अड्डा नहीं है, जबकि इस राज्य को बने हुए 21 साल 22 साल हो गए और हमारे Uttarakhand में और हमारे जसपुर में 20 साल से लगातार कांग्रेस के एमएलए रहे, लेकिन यहाँ पर एक जसपुर में अपना बस अड्डा नहीं है।
वहीं चमोली के बद्रीनाथ धाम के कपाट खुलने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। बद्रीनाथ धाम के कपाट खुलने की तारीख बसंत पंचमी को तय करने की परंपरा है, जिसके तहत डिमरी पुजारी गाडू घड़ा को लेने के लिए जोशीमठ नरसिंह मंदिर से पांडुकेश्वर योग ध्यान बद्री मंदिर पहुंचे। योग ध्यान बद्री मंदिर में विशेष पूजा अर्चना के बाद नरसिंह मंदिर जोशीमठ पहुंचे, जहां पर मंदिर समिति और स्थानीय लोगों ने स्वागत किया है।
विशाल जी के कपाट खुलने की प्रक्रियाएं प्रारंभ हो गईं। कल पांडुकेश्वर डिमरी धार्मिक पंचायत पहुंची और आज प्रभात में पांडुकेश्वर में मंदिर में पूजा, भोग प्रसाद, तत्पश्चात जोशीमठ अभी नरसिंह मंदिर में और यहाँ की भोग पूजा के बाद गाड़ू घड़ी यानी ये तेल कलश यहाँ से जाएगा डिम्मर और 4 तारीख प्रभात डिम्मर से ऋषिकेश और 5 तारीख बसंत पंचमी के दिन ये गाड़ू घड़ी कलश राज दरबार टिहरी और टिहरी महाराजा के यहाँ भगवान बद्रीनाथ जी के कपाट खुलने का दिन निश्चित किया जाएगा।
योग मंदिर में दर्शन करने के उपरांत, पूजा पाठ होने के उपरांत यहाँ से फिर भगवान जोशीमठ नरसिंह मंदिर में पूजा पाठ होते हुए सीधा वहाँ से भगवान के लक्ष्मी का भोग लग करके सीधा बद्री ये गाड़ू घड़ा जो है डिम्बर गांव में खांडू देवता नरसिंह मंदिर के यहाँ से करके खांडू देवता डिम्बर में प्रस्थान करेंगे।
मुरादाबाद के क्रोटिया गांव में उस समय हड़कंप मच गया जब वहां पर खेत में काम कर रहे किसानों को तालाब में युवक का शव तैरता हुआ दिखा। शव को देखते ही किसान दहशत में आ गए, जिसके बाद उन्होंने पुलिस को सूचना दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं शव की अभी तक शिनाख्त नहीं हो पाई है।
ये नियामतपुर एक रोटिया है, झील में मिली है जी।
झील में। किस टाइम की सूचना थी आपके पास?
8 बजे की।
ये बंदा क्या क्या पहना हुआ है?
ये काली जर्किन, लीला रंग के सूटर, लाल सफ़ेद चेक की शर्ट और गर्म पजामी।
गर्म पजामी। कोई एड्रेस वगैरह मिला, इसकी शनाख्त हुई कुछ?
नहीं, कोई एड्रेस नहीं।
ग्राम पंचायत में मेरे बड़े भाई अशोक कुमार प्रधान हैं। सुबह प्रधान जी का नंबर बंद था तो मेरे नंबर पे गांव से एक फ़ोन आया कि आपके गांव में एक डेड बॉडी पड़ी हुई है। मैंने गांव के दो एक लोगों को और सूचना करी तो वो लोग और हम, फिर मैंने उसके बाद जो SHO Munda Pandey को फ़ोन करा और हम लोग भी वहाँ पर मौके पर पहुँचे तो वहाँ एक डेड बॉडी पड़ी हुई थी तालाब में। पुलिस प्रशासन भी वहाँ पहुँच गया, ग्रामीणों की मदद से और पुलिस वालों की हेल्प से वो डेड बॉडी बाहर निकाली गई।
उन्नाव में चौथे चरण में होने वाले मतदान को लेकर प्रत्याशियों ने अपने अपने नामांकन भरे हैं। एक तरफ जहां सपा प्रत्याशी उदयराज ने अपना नामांकन पर्चा दाखिल किया, तो कांग्रेस से आरती वाजपेयी ने अपना पर्चा जमा किया है। बसपा सदर प्रत्याशी देवेंद्र सिंह ने भी अपना नामांकन किया। मीडिया से बात करते हुए सपा प्रत्याशी उदयराज ने बताया कि प्रदेश में सरकार बनते ही उनकी पहली प्राथमिकता 300 यूनिट फ्री बिजली रहेगी। वहीं बसपा से सदर प्रत्याशी देवेंद्र सिंह का कहना था कि हमारी सरकार में नौजवानों की बेरोजगारी पर काम किया जाएगा। कांग्रेस से बांगरमऊ से दावेदारी कर रही आरती वाजपेयी ने बीजेपी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि कोई भी काम बीजेपी सरकार में नहीं किया गया, उनकी सरकार बनते ही महिलाओं को सुरक्षा और सम्मान दिलाने का काम किया जाएगा।
तो समस्याएं आप लोग सब लोग रूबरू हैं। समस्याओं से इतनी समस्याएं हैं, चाहे किसान हो, चाहे रोजगार हो, चाहे रोजगार नौजवान हो, महंगाई हो, आवारा पशु है, सड़कों की हाल है, सब बेहाल है। पूरी विधानसभा में जनता त्राहिमाम है।
मेरे अहम मुद्दे हैं महिलाओं की सुरक्षा और उनको स्वावलंबी बनाना। दूसरा मेरा है किसानों को आवारा पशु जो उनके खेत चर रहे हैं उनसे छुटकारा दिलाना। और तीसरा है हमारे जो बांगरमऊ की खस्ता हाल है पिछले 30 साल से, उसको पूरी तरीके से अपने पिता पंडित गोपीनाथ दीक्षित की तरह विकास की ओर अग्रसित करना।
आज पूरे प्रदेश का किसान अन्ना जानवरों से परेशान। लोग अपनी खेत की फसल ताकते हुए इस तरह के ठंडक में बड़े पैमाने पर मर रहे हैं। सबसे पहली प्राथमिकता होगी इस क्षेत्र ही नहीं पूरे प्रदेश को किसानों को अन्ना सांडों से मुक्त कराने का काम सरकार बनते ही किया जाएगा। दूसरा मुद्दा, सारे के सारे मुद्दे कि हम लोग आगे क्या करने जा रहे हैं, शायद राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने पहले ही बता दिया है।
नैनीताल में मतदान देने के लिए मतदाताओं को जागरूक करने के लिए उप जिलाधिकारी प्रतीक जैन के नेतृत्व में नैनीताल के कलाकारों की तरफ से नुक्कड़ नाटक का कार्यक्रम किया जा रहा है, जिससे मतदाता जागरूक हो सके और आने वाले विधानसभा चुनाव में जनता ज्यादा से ज्यादा मतदान करे। तो नैनीताल की तस्वीर आप देख सकते हैं, जहां नुक्कड़ नाटक जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है ताकि ज्यादा से ज्यादा मतदाता मतदान कर सकें। कोरोना और शीतलहर के बीच चमोली में 10वीं से 12वीं तक के स्कूल खुल गए हैं। वहीं स्कूल खुलने के बाद छात्र छात्राओं को दिए गए निर्देश के तहत कोविड गाइडलाइन का पालन करना होगा। आपको बता दें कि 1 से लेकर 9 तक की कक्षाएं फिलहाल बंद रहेंगी, लेकिन ऑनलाइन के जरिए पढ़ाई जारी रहेगी।
आकांक्षा है और हम यहाँ GGIC college से हैं। आज हमारा स्कूल का पहला दिन था और आज वैक्सीन लगी, इसलिए तो हमें बहुत अच्छा लगा।
मिश्रा है, मैं GGIC में पढ़ती हूँ। आज मैं स्कूल गई तो हमने वैक्सीन लगाई, तो मैं सभी से निवेदन करती हूँ कि आप भी वैक्सीन लगाएं और तभी हम कोरोना को हरा सकते हैं।
चमोली के कर्णप्रयाग में पिंदर नदी में दो युवतियां छलांग लगाने नदी किनारे पहुंची, जहां पर Uttarakhand पुलिस के जवान विनोद पवार ने अपनी जान जोखिम में डालते हुए अपनी सूझबूझ और तत्परता से दोनों युवतियों को पानी में कूदने से पहले ही पकड़ लिया और घाट पर सही सलामत ले आए। दोनों युवतियों की वक्त रहते जान बचाने पर सभी स्थानीय और प्रत्यक्षदर्शियों की तरफ से पुलिस की सराहना भी की गई है। रुद्रप्रयाग में कांग्रेस पार्टी को विकासखंड अगस्त्य मुनि की ब्लॉक प्रमुख विजया देवी का समर्थन मिला है। इसके साथ ही बसपा प्रत्याशी लक्ष्मी देवी ने भी नामांकन वापस लेकर कांग्रेस का दामन थाम लिया है। वहीं एक दर्जन जनप्रतिनिधि भी कांग्रेस में शामिल होकर कांग्रेस प्रत्याशियों के पक्ष में खड़े हो गए हैं। ऐसे में जहां बीजेपी सहित अन्य दलों के प्रत्याशियों के लिए मुश्किलें बढ़ गई हैं, वहीं कांग्रेस कार्यकर्ताओं में खुशी बनी हुई है।
आज भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के परिवार में जो शामिल हुए हैं उनमें सर्वप्रथम आदरणीय जो प्रमुख हैं विकासखंड मंदाकिनी, जो सबसे बड़ा विकासखंड हमारा है और दो विधानसभाएं जिस विकासखंड में हैं, उस विकासखंड की सम्मानित प्रमुख विजया देवी जी कांग्रेस में विधिवत शामिल हुई हैं और उनके साथ हमारे कुछ बीडीसी मेंबर्स भी शामिल हुए हैं, जिनमें सूर्य प्रकाश जी, श्री सुरजीत कंडारी जी, कैलाश जी, श्रावण नेगी जी, संतोषी देवी जी, कुसुम देवी जी, योगेंद्र राणा जी और सुरेंद्र नेगी जी, ये भी कांग्रेस परिवार में आज विधिवत शामिल हुए हैं और हमें खुशी है कि आपने कांग्रेस का साथ देने का निर्णय लिया है। और दूसरी एक महत्वपूर्ण बात कि आज जो बहुजन समाज पार्टी की जो प्रत्याशी थी, जिन्होंने नामांकन भरा था, उन्होंने भी कांग्रेस के पक्ष में यहाँ पे आकर के अपना सहयोग और समर्थन देने की घोषणा की है।
आप जानते हैं चुनावों के समय में कई लोग आते हैं, कई लोग जाते हैं, लेकिन जो कांग्रेस पार्टी के प्रति समर्थवान हैं वो हमेशा दिल से कांग्रेस के साथ रहते हैं। और जो लोग कांग्रेस की नीतियों पर विश्वास करते हैं वो नए लोग भी कांग्रेस के परिवार में जुड़ते हैं। इसी कड़ी को लेकर आज यहाँ पे हमारे जो ब्लॉक प्रमुख हैं वो हमारे साथ जुड़ी हैं और इसके अलावा जो भाजपा की जिन्होंने नॉमिनेशन फाइल किया था लक्ष्मी देवी जी, वो भी हमारी कांग्रेस परिवार में जुड़े हैं। इसके अलावा हमारे साथ कई हमारे पंचायतों के प्रतिनिधि आज विधिवत ढंग से कांग्रेस में जुड़े हैं। आप देखेंगे इन लोगों का जब कुनबा कांग्रेस के प्रचार और प्रसार के लिए आज से निकलेगा।
खबर लखीमपुर खीरी से है। ट्रैक्टर ट्रॉली की चपेट में आने से सर्राफा व्यापारी के बेटे की दर्दनाक मौत हो गई। बताया जा रहा है कि व्यापारी का बेटा जिम से वापस घर जा रहा था कि डीसी रोड पर बालू से लदे ट्रैक्टर ट्रॉली ने उसे टक्कर मार दी, जिसमें उसकी मौके पर ही मौत हो गई। हादसे की सूचना पर मौके पर सीओ सिटी अरविंद वर्मा और एसडीएम सदर मौके पर पहुंचे। इस मौके पर पहुंचने एसडीएम सदर ने बताया कि ट्रैक्टर ट्रॉली को चालक सहित पकड़ लिया गया है, शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। वहीं हादसे के बाद से मृतक के परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है।
मुझे जानकारी मिली थी कि एक ट्राली से एक बच्चे की मृत्यु हो गई और मैं उसकी जांच करने के लिए SHO कोतवाली सदर के साथ आया हुआ हूँ। SHO साहब ने जो है उस ट्राली को बंद कर दिया है और वो कोतवाली सदर में खड़ी हुई है और ट्रैक्टर चालक को भी गिरफ्तार कर लिया है।
क्या क्या लदा हुआ था, क्या था उस पर?
उस पर बालू लदी हुई थी और बालू का वैध रवाना था।
विधानसभा चुनाव 2022 का बिगुल बज चुका है। ऐसे में सभी पार्टी प्रचार प्रसार में जुट गई है। आम आदमी पार्टी से दिल्ली के कैबिनेट मंत्री राजेंद्र पाल गौतम ने पौड़ी पहुंचकर आम आदमी पार्टी के पौड़ी विधानसभा प्रत्याशी मनोहर लाल पहाड़ी के पक्ष में घर घर जाकर जनसंपर्क कर उनके पक्ष में मतदान करने की अपील की है। उन्होंने जनता से संवाद करते हुए कहा कि जिस तरह से आम आदमी पार्टी की दिल्ली सरकार ने वहां पर शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार पर बेहतर काम किया है, उसी को देखते हुए आम आदमी पार्टी के प्रत्याशियों को भी विधानसभा चुनाव में मौका दिया जाना चाहिए।
जब दिल्ली के अंदर हमारी सरकार बनी, उससे पहले कांग्रेस के टाइम में दिल्ली का टोटल बजट 30,000 करोड़ रुपए था। हमने एक बेहतर बुद्धि और विवेक के साथ ईमानदारी की जो सरकार दी, उससे उसी बजट को 30,000 करोड़ से 6 साल के अंदर हम 69,000 करोड़ पर लेकर आए। यानी कि एक अच्छा तरीके से अगर मैनेज किया जाए और बुद्धि विवेक से काम किया जाए, लीकेज को रोका जाए, जो चोरी होती है टैक्स की उसको रोका जाए और ईमानदार सरकार दी जाए, तो निश्चित तौर पे यहाँ रिवेन्यू को बढ़ाया जा सकता है, जिससे ये सारे जो हम वायदे कर रहे हैं इन वायदों को पूरा किया जा सकता है।
Uttarakhand में विधानसभा चुनाव को लेकर तमाम राजनीतिक पार्टियों के प्रत्याशी चुनाव प्रचार प्रसार में जुट गए हैं। वहीं खानपुर विधानसभा से बीजेपी प्रत्याशी रानी देवयानी ने डोर टू डोर जाकर पार्टी का प्रचार प्रसार किया। इसी बीच रानी देवयानी से खास बातचीत की हमारे हरिद्वार से ब्यूरो चीफ मोहम्मद अजीम ने। इस दौरान क्या कुछ कहा है रानी देवयानी ने, आप भी इसको सुनिएगा।
चैंपियन साहब को टिकट नहीं दिया। रानी जी डोर टू डोर प्रचार कर रही हैं, अभी साउथ लाइन में है, बात करते हैं इनसे। क्या कहेंगे मैडम, चुनाव किस तरह से हो रहा है इस बार?
देखिए, सबसे पहले तो मैं धन्यवाद करना चाहती हूँ अपने शीर्ष नेतृत्व का कि उन्होंने मुझे इस लायक समझा कि मैं एक प्रत्याशी के रूप में लोगों के बीच में आ सकूँ, विधानसभा प्रत्याशी के रूप में। और देखना क्या है, सब चुनाव है, चुनाव चुनाव की तरह लड़ा जाता है। देखिए, हम समाज सेवा करते हैं और वही करते आ रहे हैं। विकास का हमारा मुद्दा है, हमने बहुत विकास कराए हैं। 20 साल से कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन जी यहाँ विधायक हैं, रहे हैं। अब इस बार मुझे मौका मिला है तो मैं समझती हूँ कि मैं उनके जो कार्य हैं उनको आगे बढ़ाऊँगी और जो कार्य रुके हुए हैं उनको हम पूरा कराएंगे।
चैंपियन साहब खुलकर प्रचार नहीं कर पा रहे हैं, जिस तरह से उनके साथ लोग जुड़े थे वो क्षेत्र में इस बार नहीं दिख पा रहे हैं, क्या कहेंगे, क्या वजह है?
जी जी, उनका स्वास्थ्य खराब है, चैंपियन साहब का स्वास्थ्य खराब चल रहा है। शायद आपको पता नहीं, 2 महीने से वो बिस्तर पे भी थे। उनका लिगामेंट पैर के टूटे हुए हैं, तो वो वॉक नहीं कर पा रहे हैं, चल नहीं पा रहे हैं।
आपके यहाँ पर काफ़ी समर्थक थे इस विधानसभा में, क्योंकि 10 साल से पिछले खानपुर से विधायक है चैंपियन साहब।
जी जी
इस बार जो है आपके समर्थक काफ़ी टूट टूट कर उमेश कुमार जो नेता हैं, हम पत्रकार नहीं कहेंगे उनको, उनके साथ जा रहे हैं, क्या वजह मान रहे हैं?
जी जी। देखिए, उनका अपना सोचने का तरीका है, हो सकता है उनको यहाँ नहीं अच्छा लग रहा होगा, वहाँ ज़्यादा अच्छा लग रहा होगा, और क्या कह सकते हैं।
तो इस बार क्या रानी साहिबा जीत का परचम लहराएंगी?
बिल्कुल लहराएंगे।
तो ये थे हमारे बीजेपी प्रत्याशी रानी दिव्यानी जी, जिनका साफ तौर से कहना है कि इस बार बीजेपी से वो खानपुर से परचम लहराएंगी। अपने सहयोगी विनोद चौधरी के साथ मैं Mohammad Azeem, News World India, Haridwar, Khan.
तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। शुक्रिया।